हेलो फ्रेंड्स, जिस तरह ह्यूमन लाइफ के अंदर लुक्स बहुत ज़्यादा मैटर करती है, उसी तरह हमारी Dog की लाइफ के अंदर भी लुक्स बहुत ज़्यादा मैटर करती है। अगर आपकी लुक्स अच्छी है, आप एक अच्छे दिखते हो, आपकी अच्छी पर्सनैलिटी है, तो आप किसी भी फील्ड में चले जाओ, अपना 100% आप वहां जरूर दोगे, because आपके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस जनरेट हो गया है बाय लुक्स। अगर मैं बात करता हूं डॉग्स की, तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपके पास अगर महंगे से महंगा Dog ही क्यों ना हो, अगर उसकी लुक्स अच्छी नहीं है, उसके हेयर की ग्रोथ अच्छी नहीं है, पैचेस बन रहे हैं, काफी ज्यादा क्लस्टर्स बन रहे हैं हेयर्स के, फर बिल्कुल अच्छा नहीं है, शाइनी नहीं है, तो आप कितनी भी महंगी से महंगी ब्रीड ले आओ, अगर ये क्वालिटीज उसके अंदर नहीं है तो भाई लोग उसको इग्नोर ही करेंगे। अब बहुत सारे Dog शो होते हैं, जैसे कई Dog शो के अंदर हम भी जाते रहते हैं, तो हमें कुछ Dog तो बहुत ज्यादा अच्छे लगते हैं because उनकी क्वालिटी अच्छी होती है, ओनर ने उसके ऊपर ध्यान दिया होता है। कुछ Dog ऐसे होते हैं कि वो हस्की के नाम पर लगते ही नहीं कि भाई ये हस्की है। तो भले ही अगर आप इस बारे में बुरा ही मान लो, लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों इसके पीछे आपकी ही गलती होती है। आपने अपने Dog के ऊपर मेहनत नहीं की, आपने उसकी अच्छे से care नहीं की, ये ब्लेम मैं आपको ही दूंगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसी का सॉल्यूशन करते हुए आज की वीडियो में आपके सामने लेके आया हूं। एक एक पॉइंट बड़े ही ध्यान से सुनना और ऑब्जर्व करना, जो भी पॉइंट मैं बताऊंगा। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, जिस तरह एक Massage हमारी बॉडी के लिए हेल्पफुल होती है, उसी तरह Dog के लिए भी Massage बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती है। Dog massage मैं आपके लिए लेके आया हूं, लेकिन हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि Dog की हम Massage तो कर देंगे, लेकिन किस ऑयल का यूज करें। आज मैं आपको एक ऐसा प्रोडक्ट बताऊंगा जिसका 100% रिजल्ट है और जो कि नेचुरल है, जो कि नेचुरल चीजों से मिलकर बनाया और बहुत ही अच्छा एक रिजल्ट आपके Dog की बॉडी के ऊपर अप्लाई करेगा। स्पेशली अगर मैं बात करता हूं Dog massage के बेनिफिट्स की, सबसे पहला है अगर आपके Dog की स्किन काफी ज्यादा ड्राई है, रफ है, एक हार्ड है, तो उसको स्मूथनेस प्रोवाइड करेगा। जैसे ही स्मूथनेस आपके Dog की स्किन में आएगी तो जितने भी जो सेबेशियस ग्लैंड है वो एक्टिवेट हो जाएंगे और वहां से सीबम जनरेट होगा, जो कि एक नेचुरल सीबम होता है, जो कि आपके Dog की हेयर की ग्रोथ के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, शाइनिंग के लिए इंपॉर्टेंट है, फर की ग्रोथ के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आपके Dog की सेंसिटिव स्किन है और आप अपने Dog को Massage प्रोवाइड कर रहे हो तो वो भी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, बिल्कुल अच्छा आपका Dog दिखेगा, शाइनी उसके हेयर हो जाएंगे, आपके Dog का जो फर है बहुत ज्यादा ही सॉफ्ट हो जाएगा, क्लीन दिखेगा आपको, आपको ये लगेगा कि बहुत ज्यादा लशरस एक फीलिंग आ रही है, एक अच्छी खुशबू आएगी फर से। और आपके Dog का अगर कोट बहुत ज्यादा थिन है तो उसको थिक बनाने में भी Massage बहुत ज्यादा बेनिफिट करती है। अगर आपके Dog की बॉडी के ऊपर किसी भी तरह के एक्टोपैरासाइट्स आते हैं, जैसे टिक्स है, माइट्स है, तो उसको भी दूर करेगा। अगर आपके Dog की बॉडी के ऊपर इचिंग हो रही है तो वो उसका भी सॉल्यूशन एक Massage से मिल सकता है। रैशेज हो रहे हैं तो वो भी सॉल्व हो जाएंगे। अगर आपके Dog का Hair Fall हो रहा है, मैसिव Hair Fall हो रहा है, अगर एक्सेसिव Hair Fall हो रहा है या इनिशियल स्टेज है Hair Fall की, तो आप अगर उसके अंदर भी Massage प्रोवाइड करते हो तो Hair Fall स्टॉप हो जाएंगे, रुक जाएंगे उसी सिचुएशन पे। अगर आपके Dog की बॉडी के ऊपर फंगल इन्फेक्शन होने की पॉसिबिलिटीज है, आपको ये लग रहा है कि Dog को फंगल इन्फेक्शन हो सकता है, लेकिन अगर आप मसाज दोगे ना तो फंगल इन्फेक्शन कभी भी नहीं होगा आपके Dog की बॉडी के ऊपर, because blood circulation वहां पे अच्छा बना रहेगा और किसी भी तरह की कोई फंगस वहां पे जनरेट नहीं होगी, because वहां पे एक हाइजीनिक कंडीशन डेवलप हो चुकी है बाय द massage. तो Dog Massage देना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और भी बहुत सारे बेनिफिट्स है, लेकिन वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएंगी, तो मैं सिंपल आपको ये बता दूं, Dog बेनिफिट्स, Dog की मसाज के लिए मसाज बहुत ही ज्यादा एक बेनिफिशियल रोल प्ले करती है Dog की लाइफ के लिए, Dog Massage, ठीक है। तो अब वो प्रोडक्ट कौन सा है वो मैं बता दूंगा, और साथ में ये भी बता रहा हूं कि भाई कितनी बार अप्लाई करना है और किस तरह अप्लाई करना है, ध्यान से सुनते रहना। अब मोस्ट एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया, तो वो प्रोडक्ट कौन सा है, जैसा कि स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा, टेल ऑफ किंगडम के नाम से, जैसा कि स्क्रीन पे अच्छे से विजिबल भी हो रही है। इसके ऊपर डायरेक्टली मेंशन है Dog Massage Oil है ये, और एक 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट से मिलकर ये बना है, नेचुरल है, इसके अंदर किसी भी तरह का कोई केमिकल ऐड नहीं है, तो आपके Dog के फर को बिल्कुल भी डैमेज नहीं करेगा। तो ये जो ऑयल है आपको अमेज़न पे इजीली अवेलेबल हो जाएगा, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया है, फटाफट से मंगवा लो। 200 प्लस समथिंग का है, इतना महंगा भी नहीं है। आज से ही मसाज करना स्टार्ट कर दोगे तो मेरे भाई बहुत अच्छा Dog आपका दिखेगा, बिल्कुल एक शाइनी लुक आ जाएगी और इतना ज्यादा एक्टिव दिखेगा और इतनी अच्छी खुशबू आएगी ना, आप बोलोगे सर प्रोडक्ट तो इतना बढ़िया दे दिया ना आपने, आप मानोगे नहीं। देखो ये जो प्रोडक्ट है ना, मैंने इन कंपनी से किसी भी तरह की कोई पैसे नहीं लिए हैं, ना ही किसी तरह की ये कोई कोलैबोरेशन है। एज ए इंग्रेडिएंट वाइज आपको सजेशन दिया जा रहा है, आप इसका यूज जरूर दीजिए, because बहुत सारे और भी लोग इसका इस्तेमाल कर चुके हैं तो उनका रिजल्ट काफी ज्यादा अच्छा देखने को मिला है, तो आप भी इसका इस्तेमाल जरूर कीजिए। अब मैं बात करता हूं कि आपको ये किस तरह अप्लाई करना है। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, आप, आप अपने Dog को नहलाते हो, मान लिया कि आप हफ्ते में एक बार अपने Dog को नहलाते हो, तो नहलाने से 30 से 45 मिनट पहले आपको अपने Dog को मसाज प्रोवाइड करनी है। किस तरह करोगे, आपको अपने Dog की बॉडी की बॉडी, बॉडी का जो एरिया जो होता है ना, उसके हिसाब से अपने Dog के ऊपर ले लेना, अपने हाथ के ऊपर, सॉरी, अपने हाथ के ऊपर जो ये ऑयल है उसको ले लेना है, ठीक है। फिर अच्छे से हाथ को रब करना है और बिल्कुल अच्छे से उसकी मसाज करनी है। और वो जो ऑयल जो है ना, स्किन तक जाना चाहिए, यानी हेयर का जो फॉलिकल जो है बेसिकली वहां तक आपको डीपली उसके अंदर जाना चाहिए ये जो ऑयल, यानी अच्छे से, जैसे कई बार जैसे आपने देखा होगा आटा जो गूंदते हैं ना वो बिल्कुल फोर्स लगा के, तो आपको बिल्कुल स्मूथली हैंड से बिल्कुल अच्छे तरीके से उसकी रूट तक लगाना है ये ऑयल। और आपको नह-, नहलाने से पैंतालीस से, अ, थर्टी से पैंतालीस मिनट पहले ही आपको ये कर देना, फिर उसके बाद में आपको एक अच्छी एक बाथिंग प्रोवाइड कर देनी है नेचुरल एक शैम्पू से। आपको अपने Dog की बॉडी के अंदर दो मसाज के बाद ही इतना बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। आप ये बोलोगे कि अगर ये मसाज मैं पहले कर देता होता तो मेरा, मेरे Dog को ये प्राइस उस Dog शो के अंदर मिल जाता। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आशा करूंगा आप इस प्रोडक्ट को जरूर अपने घर पे मंगवाएंगे और अपने Dog की इसी तरह care करेंगे। और अगर आप अपने Dog से प्यार करते हो तो the pet vision channel को सब्सक्राइब जरूर कर दो और इस वीडियो को लाइक भी करना है, आपको शेयर भी करना है, और वो जो बेल वाला आइकन है ना, अगर आप नए हो तो उसको जरूर दबा के जाना भाई। कई लोग ना सब्सक्राइब नहीं करते और ना ही बेल आइकन दबाते। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।